तो आज का टॉपिक क्या है? हमारा सब्जेक्ट है न्यू, जिसका नाम है मैनेजमेंट अकाउंटिंग। थोड़ा मैं अबाउट चैप्टर बता दूं। मैनेजमेंट अकाउंटिंग आपको अगर इलेवेंथ क्लास याद हो ना, थोड़ा सा पुरानी बातें हैं, हो सकता है आपको याद भी होगा और हो सकता है ना भी हो। यहाँ पे आपको सिखाया जाता था कि branch, branches of account. Sir branches of account तो कुछ सुना सुना लग रहा है, बिल्कुल। ब्रांचेस ऑफ अकाउंट में क्या सिखाया जाता था, इसके तीन ब्रांचेस होते थे basically. Number one financial accounting, number दो फाइनेंशियल अकाउंटिंग के बाद नंबर दो कॉस्ट अकाउंटिंग, नंबर तीन मैनेजमेंट अकाउंटिंग। सर ये तीन ब्रांचेस बताए गए थे आपको, तीनों ब्रांचेस का एक बार हम सही से डिस्कशन कर लेते हैं, फिर हम आगे आएंगे आज के एजेंडा पे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप ग्रेजुएशन में हो और ऑलमोस्ट आपका ग्रेजुएशन डन होने वाला है, ऑलमोस्ट। अब आपके पास ज़्यादा समय नहीं बचा, आप ग्रेजुएट हो जाओगे कुछ ही टाइम बाद। तो हमारे एजुकेशन का सिस्टम ऐसा है कि जब ग्रेजुएशन आपकी कंप्लीट हो तो ये सारी अकाउंटिंग को आप अच्छे से समझो। ब्रांचेस मतलब कितने प्रकार के अकाउंट्स को कितने टुकड़ों में बांट दिया गया है वो है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे फाइनेंशियल अकाउंट हमने इलेवेंथ में पढ़ा, हमने ट्वेल्थ में पढ़ा, हमने फर्स्ट ईयर में पढ़ा, हमने सेकंड ईयर में भी पढ़ा है। आ, सेकंड ईयर में तो नहीं पढ़ा होगा खैर, और कुछ बच्चों ने सेकंड ईयर में भी पढ़ा होगा, जैसे कॉर्पोरेट अकाउंट हो गया या फिर आपका पा-, पार्टनरशिप हो गया, कंपनी अकाउंट हो गया, ये सारा इसका पार्ट था। costing आपने सेकंड ईयर में पढ़ा है, फोर्थ सेमेस्टर में, याद होगा।
अब आपको ज़्यादा costing नहीं बताना, उसके अंदर हमने क्या सीखा था, कॉस्ट शीट, किसी प्रोडक्ट का cost, contract cost, reconciliation, operating cost and etcetera. अब आ गया है वक्त कि आपको ये सिखा दिया जाए और management account जैसे ही सिखाया जाएगा और एजुकेशन की तरफ से आपको पूरा अकाउंट्स बता दिया गया है। वो बात अलग है, हमने कुछ अकाउंट्स को अच्छे से पढ़ा हुआ होता है और कुछ अकाउंट्स को नहीं पढ़ा हुआ होता है। तो हमारे अकाउंट्स जो है इतने ही, ही लिमिटेड, इससे अपर कुछ भी नहीं होता हमारे अकाउंट सब्जेक्ट के अंदर। तो बेसिकली ये सारे अकाउंट्स का ही पार्ट है, बस नाम अलग रख दिए गए हैं। इसके अंदर आपका मेनली बात करें तो क्या सिखाया जाता है सर, प्रॉफिट एंड लॉस निकालना सिखाया जाता है। इसके अंदर प्रोडक्ट की costing की बात होती है, प्रोडक्ट की costing की। और सर जो तीसरा है हमारा, इसके अंदर डिसीजन लिया जाता है। सर डिसीजन किस चीज़ का, कि हम काम करें या ना करें। लेट से हम एक एग्जांपल लेते हैं कि आ, मेरे पास जैसे कि मान लेते हैं कि कैम, मोबाइल फ़ोन है मेरे पास। इस मोबाइल फ़ोन के अंदर ना प्रोसेसर कोई और बना रहा है, इसका जो रैम है कोई और कंपनी बना रहा है, कैमरा कोई और कंपनी बना रहा है, असेंबल कोई और कंपनी कर रहा है। तो कभी सोचना कि ऐसा क्यों नहीं होता कि एक ही कंपनी, मान लेते हैं कि सैमसंग, सैमसंग ही सब कुछ क्यों नहीं बना लेता। तो होता यूँ है कि अगर सब कुछ एक ही कंपनी बनाएगा तो जो चीजें आपको बीस हजार रुपए में मिल रही है ना मोबाइल फोन, वो लाखों में पहुँच जाएगा। इसलिए जिसका जो काम है उसको हम दे देते हैं। तो ऐसे ही आपसे पूछा जाएगा, इसके अंदर दो प्रोडक्ट है, एक आप बनाते हो तो इतना खर्चा है, बाहर से खरीदे हुए तो इतने का खर्चा आएगा। तो आप डिसीजन लीजिए, मैनेजमेंट को डिसीजन बताइए कि आप इस प्रोडक्ट को बनाएँगे या फिर इस प्रोडक्ट को बनवाएँगे। ये चीजें सीखनी है इसके अंदर। काफी सारे चैप्टर है, फर्स्ट हमने इंट्रो में देख लिया था, कौन बस पाँच ही चैप्टर है मान के चलिए। Marginal costing, standard costing, budgetary control, activity based costing भी थोड़ा सा है, रेलिवेंट costing जिसे बोलते हैं, और साथ के साथ हमारा एक दो और सपोर्टिंग चैप्टर है, अब्जॉर्प्शन वगैरह, ठीक है ना। तो चलिए हम स्टार्ट करेंगे। पहला चैप्टर हम उठाएँगे marginal costing और उसको हम अच्छे तरीके से करेंगे। तो चलिए, ये हमारी क्लास कौन सी है सर, क्लास भी लिख दें, ये हमारी क्लास है जीरो वन क्लास, है ना। आज ज़्यादा तो नहीं, बुक्स वगैरह सारी बात करें तो बुक्स कौन सी लेनी है आपको, M N Arora, M N Arora, ये बुक्स है जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी की सबसे प्रसिद्ध बुक मान के चलो, जो ज़्यादातर बच्चे मैनेजमेंट अकाउंटिंग की लगाते हैं, एम एन अरोड़ा सर की। ठीक है सर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
marginal costing. हमने थोड़ी सी चैप्टर के बारे में बात कर ली है। marginal costing क्या होता है? ये होता है वेरिएबल costing. आपने marginal costing का डेफिनेशन इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा कि जब हम एक एक्स्ट्रा यूनिट जो भी हम सोल्ड करने में कामयाब होते हैं उसे मार्जिनल बोलते हैं। आपने costing करा था ना, total cost, fix cost, marginal costing, उसी से कुछ ना कुछ कंपोनेंट्स यहाँ मिलता जुलता होगा। हम कुछ बातों को सीखेंगे। आपको ये याद रखना है कि marginal costing क्या होता है, वेरिएबल costing. वैसे marginal costing क्या होता है, जैसे मान लो एक यूनिट हम आ, मान लेते हैं कि 10 यूनिट और 11 यूनिट, तो कितने यूनिट बढ़ गए? एक, तो एक यूनिट मार्जिनल है, एक यूनिट मार्जिनल। बाकी हम फॉर्मूले से करेंगे। बहुत सारे आ, जैसे है कि करने का तरीका अलग अलग है। मैं पहले आपको अच्छे से फॉर्मूला समझाऊँगा, फिर उसको कैसे अप्लाई करना है, फिर धीरे धीरे हम इसके थ्योरी पे आएँगे। पहले थ्योरी कराने से ना चैप्टर थोड़ा सा बिगड़ जाता है मेरे हिसाब से। मैं पहले थ्योरी नहीं, सबसे बाद में थ्योरी कराऊँगा। इस पे क्वेश्चन पूछे जाएँगे इसमें से थ्योरी के। इसके अंदर कुछ फॉर्मूला है, आप मेरे साथ पहले नोट करिएगा, उसके बाद हम उसकी चर्चा करेंगे कि कैसे कैसे क्या है। पहला इसके अंदर बताया गया और कुछ terms basically, profit volume, profit volume volume ratio. इसको हम आज के बाद प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो को शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे पीवीआर, और यही वर्ड मैं इस्तेमाल करूँगा। जिन जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है वो कुछ इनके एब्रीविएशन यूज याद रखना है, जो कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करूँगा। प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो होता क्या है सर? ये प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो होता है हमारा कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन पूरा लिख देते हैं, अपॉन में सेल्स। बहुत सारे फॉर्मूले हैं, हर किसी को समझेंगे, इनटू में हंड्रेड, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो। ठीक है सर, अब हमें समझना है कंट्रीब्यूशन क्या होता है।
Contribution is equal to sales minus variable cost. Sir एक तो कंट्रीब्यूशन ये हो जाता है सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दो। हमें सेल्स को भी बड़े अच्छे से समझना चाहिए कि सर सेल्स है क्या। अगर सेल्स को मैं डिफाइन करूं तो सर सेल्स होता है हमारा वेरिएबल कॉस्ट। अब एक बात मैं बता दूं फिर से, एक एब्रीविएशन और यूज करूंगा मैं, वेरिएबल कॉस्ट को मैं वीसी बोलूंगा आपके बाद। तो सेल्स होता है variable cost plus fix cost और फिक्स कॉस्ट को मैं अब आगे से एफसी बोलूंगा, फिक्स कॉस्ट प्लस प्रॉफिट। तो सर सेल यही होता है। किसी भी प्रोडक्ट को आप बनाओगे तो आप खुद सोचो, लॉजिक लगाओ, किसी भी प्रोडक्ट को बनाओगे तो आपका कितना खर्चा लगा वेरिएबल और कितना फिक्स और कितना प्रॉफिट, सबको जोड़ दोगे तो क्या बनेगा हमारा सेल्स। अब हमें समझना होगा सर ये वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है। वेरिएबल कॉस्ट लिखने की जरूरत नहीं है, डेफिनेशन के लिए मैं नोट्स दूंगा, पहले समझ लीजिए। वेरिएबल कॉस्ट वो होता है जो कि यूनिट जितने ज्यादा बढ़ाते जाओगे, जितना यूनिट आप बढ़ाते जाओगे उसके हिसाब से एक्सपेंस भी बढ़ेगा। जैसे मैं एक पेन बनाता हूं तो दस रुपए का खर्चा, दो पेन बनाऊंगा तो बीस रुपए का खर्चा, तीन पेन बनाऊंगा तो तीस रुपए का खर्चा, और दस पेन बनाऊंगा तो सौ रुपए का खर्चा। तो जितने पेन बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे costing क्या होगी, बढ़ती जाएगी। तो उसको हमने क्या नाम दिया सर, उसको नाम दिया वेरिएबल कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट क्या होता है? फिक्स कॉस्ट वो कॉस्ट होता है जो कि आप यूनिट को बढ़ाओ चाहे मत बढ़ाओ, आपकी कॉस्ट फिक्स रहेगी। फॉर एग्जाम्पल, जहां मैं पढ़ा रहा हूं, जहां मेरा स्टूडियो है, जहां से मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, यहां का खर्चा मान लेते हैं रेंट सपोज के दस हजार रुपए है। अब मैं एक बच्चे पढ़ाऊं रेंट दस, दो पढ़ाऊं दस, पचास बच्चे को भी पढ़ाता हूं तो मैं मेरा रेंट रहेगा दस हजार। तो ऐसा खर्चा जो कि fix irrespective of sales unit पे रहे उसे बोलते हैं फिक्स कॉस्ट। और वेरिएबल जो हमारे यूनिट सोल्ड के हिसाब से चेंज हुए वेरिएबल। प्रॉफिट तो हमारा हिस्सा है जो कि हम प्रॉफिट अर्न करके सोल्ड करते हैं। तो सर आप ध्यान दीजिए, मैंने सेल्स का डेफिनेशन समझ में आया होगा थोड़ा सा, वेरिएबल फिक्स और आपका प्रॉफिट, क्योंकि मान लेते हैं, मान लेते हैं कि मेरा वेरिएबल कॉस्ट है साठ रुपए का, और फिक्स कॉस्ट है मेरा बीस रुपए का, आने जाने का किराया मान लेते हैं, ये प्रोडक्ट की कॉस्ट होती है हमेशा, और मैं आया गया उसका किराया बीस रुपए तो लगने हैं भाई, ये तो फिक्स्ड है। अब मैं इसके अंदर दो व्यक्ति को लेके आऊं, अकेले आऊं, बीस ही लगना है, फिक्स कॉस्ट है। तो प्रोडक्ट है, फिक्स कॉस्ट है, टोटल मेरा पड़ गया अस्सी। तो क्या मैं अस्सी रुपए में सामान को बेच दूंगा? मेरा सवाल ये है, क्या मैं अस्सी रुपए का सामान को बेच पाऊंगा? आप कमेंट में जवाब दीजिए, क्या मैं एटी रुपीज के अपने सामान को बेचूंगा या नहीं बेचूंगा? यस या नो में सिंपल सा क्वेश्चन है, रियल लाइफ का आप मान के चलिए दुकानदारी कर रहे हैं, उसके हिसाब से बताइए, बताइए फटाफट। देखते हैं कौन कौन बच्चा लाइव है। साक्षी, वंशिका, गौरव। साक्षी का कहना है यस बेच सकते हैं, वंशिका का कहना है यस बेच सकते हैं। मेरा वेरिएबल कॉस्ट देखो, अब मैं फिर से और थोड़ा और आपको क्लियरिटी देना चाहूंगा। जी मैं सब्जी बेच रहा हूं, वेजिटेबल सेलर हूं मैं, ठीक है ना। मैं आलू, आलू समझते हो? क्यों नहीं समझते सर? मैं आलू एक केजी दस रुपए का खरीद के लाता हूं, एक केजी दस रुपए का खरीद के लाता हूं और मैं लेके आता हूं, जैसे कि आप सब दिल्ली से हो तो आजादपुर मंडी से लेके आता हूं, तो वहां से किराया लगेगा। तो वैसे एक केजी आलू का जो मुझे किराया पड़ता है, यानी फेयर जो किराया पड़ता है वो पड़ता है हमारा, आ, इसको हम फ्रेट बोल दें, फ्रेट पड़ता है दो रुपए का। अब ये आलू जो फ्रेट है कहीं ना कहीं ये फिक्स कॉस्ट है, फिक्स कॉस्ट, और जो आलू है ये हमारा वेरिएबल कॉस्ट है। अब मैं आलू की, मैं आलू की मतलब कि मैं वेजिटेबल सेलर हूं, तो मैं अपना एक किलो आलू दस रुपए में बेचूंगा, बारह रुपए में बेचूंगा या बारह रुपए से ज्यादा में बेचूंगा? जवाब दीजिए कमेंट में फटाफट से। क्या दस में बेचूं या बारह में या बारह से ज्यादा? बताइए फटाफट। सर मोर देन ट्वेल्व, बिल्कुल, यानी इस लेवल पे तो मैं सामान बेचना ही नहीं चाहूंगा। अगर इस लेवल पे मैं सामान बेचता हूं तो मेरी मजदूरी भी नहीं निकल रही, कुछ नहीं हो रहा, प्रॉफिट भी नहीं कमा रहे, भूखा मर जाऊंगा मैं, इस खाने को मिलेगा ही नहीं, क्योंकि जो सामान आ रहा है उसको बेच रहा हूं, वो पैसा आ रहा है, फिर सामान ला रहा हूं, फिर बेच रहा हूं। तो इसका मतलब वेरिएबल कॉस्ट और ये, यानी हम एक व्यापार के अंदर, बिजनेस के अंदर हमने अपना एफर्ट लगाया है, कंट्रीब्यूट किया है, मेरा कंट्रीब्यूशन बिजनेस के अंदर कितने रुपए का है? बारह रुपए। अब इसके अंदर मैं प्रॉफिट को जोड़ दूं, इसके अंदर अगर मैं प्रॉफिट को जोड़ दूं चार रुपए का, तो मैं बेच पाऊंगा सोलह रुपए का। कितने का बेच पाऊंगा मैं? सोलह रुपए को। तो समझिए सर कंट्रीब्यूशन क्या होता है। मैंने कंट्रीब्यूशन यहां बताया, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट को माइनस करिए तो उसे क्या बोलेंगे? कंट्रीब्यूशन। अब ध्यान से समझिएगा, यानी मैंने बिजनेस के अंदर इतने पैसे लगाए, इस तरीके से हमारा कंट्रीब्यूशन है और इसको करेंगे, ठीक है। तो यानी कहने का मतलब है सर, हम फिक्स कॉस्ट के बाद हम अपना पैसा रिकवर करना चाहेंगे। चलिए कंट्रीब्यूशन का दूसरा फॉर्मूला देखिए। यहां कंट्रीब्यूशन क्या था? Sales minus variable. अब बताइए सेल्स में से हमने माइनस किया वेरिएबल, तो क्या बन गया? कंट्रीब्यूशन। अब ध्यान से देखिए बचा क्या, बचा क्या? आपने बोला सर सेल्स में से माइनस करेंगे कंट्रीब्यूशन, तो बचा क्या? ये दोनों पार्ट बच गए। तो इसका मतलब क्या मैं कहूं तो गलत नहीं होगा कि contribution is equal to fix cost plus में प्रॉफिट। हाँ या ना बताइए, इससे एग्री करते हैं? Contribution is equal to fix cost plus में प्रॉफिट। 12 प्लस प्लस 12 प्लस प्लस, बिल्कुल ठीक सभी ने जवाब दिया। आप कनेक्ट रहिए, साथ में जवाब देते रहिए। तो बताइए contribution fix cost plus profit सही है या इसमें कंफ्यूजन है? पहले मैंने बताया सर कंट्रीब्यूशन ये होता है, लेकिन अब मैं बता रहा हूं कंट्रीब्यूशन ये तो होता ही है, इसके साथ ये भी हो सकता है। क्या इन दोनों में कोई फर्क है? मैं बोल रहा हूं कोई फर्क नहीं है, वही बातों को मैंने घुमा फिरा के लिखा हुआ है, बिल्कुल। तो सर एक बात और बताइए मुझे, और सुनिए एक बात, इसका मतलब अगर सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट को माइनस कर देते हैं तो क्या आ जाता है हमारा? सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट को माइनस करते हैं तो आ जाता है कंट्रीब्यूशन। तो इसका मतलब अगर सेल्स में से हम कंट्रीब्यूशन को माइनस कर दें, देखिए कंट्रीब्यूशन सेल्स में से क्या करूंगा मैं, वेरिएबल कॉस्ट यहीं छोड़ देते हैं और कंट्रीब्यूशन और सेल्स को माइनस कर देते हैं तो क्या आ जाता है हमारा वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है ना। तो मैं अभी सिंपल लेके चलते हैं, ज्यादा कॉम्प्लिकेशन में नहीं जाते हैं। तो हमारा कंट्रीब्यूशन के दो फॉर्मूले आ गए, फिक्स कॉस्ट प्लस प्रॉफिट भी कंट्रीब्यूशन होता है और ये भी होता है। हम सीख रहे हैं अभी फिलहाल के लिए प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो। तो होपफुली आपको कंट्रीब्यूशन ऊपर का हिस्सा समझ में आ गया होगा। सेल्स क्या होता है आपको, ये सेल्स हमेशा नेट वाला होता है, हमेशा ध्यान रखना, इनटू में हंड्रेड। तो यहां से आएगा प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो। अब देखा जाए तो ऊपर तो हमने ये दोनों रखा है, इन दोनों का टोटल, और यहां पे ये रखा है, तो एक तरीके से इसलिए नाम पड़ गया प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो क्योंकि यहां वेरिएबल कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं होता, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट को हम सेल्स से निकाल देते हैं। तो सर अगर आपसे वेरिएबल कॉस्ट पूछा जाए, वेरिएबल कॉस्ट, तो ध्यान रखिएगा वेरिएबल कॉस्ट हमारा क्या होगा यहाँ पे, देखिए फिक्स कॉस्ट तो फिक्स कॉस्ट है, उसको भी चर्चा करेंगे। वेरिएबल कॉस्ट होगा हमारा पीवीआर, सॉरी अगर 100 में से हम माइनस कर दें प्रॉफिट volume ratio, क्योंकि लेट्स एज्यूम ये करो कि हमारा टोटल जो वेरिएबल कॉस्ट या सेल्स जो भी व्हाटएवर है हमारा 100 होता है, उसमें से प्रॉफिट volume ratio को अगर माइनस कर देते हो तो आपका वेरिएबल कॉस्ट निकल के आ जाता है, और जो वेरिएबल कॉस्ट निकल के आता है वो आता है in the terms of percentage, in the terms of percentage, ये परसेंटेज में आएगा, ठीक है ना। यहाँ तक भी क्लियर है सर? फिर फॉर्मूले को समझेंगे, फिर हम अप्लाई करेंगे और ज्यादा कुछ नहीं है। Profit volume ratio, PVR, PVR क्या होता है? कंट्रीब्यूशन अपॉन में सेल्स इनटू में 100। सर कंट्रीब्यूशन क्या होता है? कंट्रीब्यूशन होता है सेल्स माइनस में वेरिएबल कॉस्ट। सेल्स क्या होता है? ऑल्दो हमने ये लीवरेज में भी पढ़ा हुआ है जो एफएम पढ़ रहे हैं। सेल्स हमारा क्या होता है? Fix cost, variable cost, fix cost plus profit. Contribution हमारा ये भी हो सकता है और वेरिएबल ये भी है। सर पीवीआर का एक फॉर्मूला नहीं है, एक और फॉर्मूला है पीवीआर का, एक और फॉर्मूला है हमारे पीवीआर का, और पीवीआर इज इक्वल टू, कई बार जब मोर देन वन ईयर का डेटा गिवन होगा तो करेंगे हम, change in profit divided by change in sales, change in sales into में 100। एक ये भी फॉर्मूला हमारा किसका, पीवीआर का। आपको सारे फॉर्मूले याद रखने हैं, ठीक है। अभी तक हमने क्या देखा, प्रॉफिट volume ratio को देखा। इसके साथ साथ और क्या हमें देखना है और क्या क्या हमारे हेल्प में रहेगा, चलिए देखते हैं। इसको इधर कर देते हैं और थोड़ा सा छोटा करते हैं, ठीक है। चलिए सर आगे चलते हैं। अगला फॉर्मूला है हमारा ब्रेक इवन।
point, break even point, जिसको मैं अब बोलूँगा break even point, BEP. BEP नहीं विजिबल है, दिखा देते हैं अभी, ठीक है। बीईपी, अब बीईपी दो लेवल पे हो सकता है हमारा। ब्रेक इवन पॉइंट ना दो तरीके से निकाला जा सकता है। बीईपी या तो इन टर्म्स ऑफ रुपीस में निकाला जा सकता है। अगर इन टर्म्स ऑफ रुपीस में निकालना है तो फॉर्मूला क्या होता है, fix cost, fix cost divided by PVR. PVR हम पीछे समझ चुके हैं, divided by PVR. In the terms of किसमें निकालना हो हमें, रुपीस में। लेकिन अगर आपसे बोला जाए ब्रेक इवन पॉइंट निकालिए, और इसको ना ध्यान रखना ब्रेक इवन सेल्स भी बोल देते हैं कई बार, इसको ब्रेक इवन पॉइंट या ब्रेक इवन हम कई बार तो सेल्स भी बोल देते हैं, ब्रेक इवन सेल्स, क्योंकि रुपीस में निकला है तो इसमें मैं एस और जोड़ देता हूँ, ब्रेक इवन सेल्स भी बोल देते हैं। ब्रेक इवन पॉइंट अगर आपसे पूछा जाए यूनिट में तो इसका फॉर्मूला अप्लाई करोगे आप, fix cost divided by contribution per unit. Sir अब चैलेंजिंग ये है कंट्रीब्यूशन पर यूनिट क्या है। देखिए फिक्स कॉस्ट हम पहले समझ चुके हैं, पीवीआर भी समझ चुके हैं, फिक्स कॉस्ट। अब कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, एग्जाम्पल मैंने कहा हम जो यूनिट सोल्ड करेंगे, यूनिट सोल्ड करेंगे वो करेंगे दस हजार, ठीक है, और यूनिट सोल्ड दस हजार करते हैं हम, और सेल्स जो हमारा है पर यूनिट वो है मान लेते हैं पचास रुपए, और जो वेरिएबल कॉस्ट है पर यूनिट लेट अज्यूम कि वो हमारा चालीस है, ठीक है। तो अब हमारा अगर मैं आपसे पूछूँ कि आप कौन बच्चा बताएगा सेल्स कितने रुपए का होगा, सेल्स बताइए इन टर्म्स ऑफ रुपीस में, सेल्स बताइए इन टर्म्स ऑफ रुपीस में, तो जवाब आपका होना चाहिए, मैं लिख देता हूं, यानी पांच लाख रुपए, ठीक है। और इसमें से अगर मैं माइनस कर दूँ वेरिएबल कॉस्ट, कौन बताएगा वेरिएबल कॉस्ट क्या होगा? तो सिंपल सी बात है, दस हजार मल्टीप्लाई बाय क्या कर दें हम, फोर्टी, यानी चार लाख। तो ये जो निकल के आता है ये कंट्रीब्यूशन आता है, और कंट्रीब्यूशन आपका निकल के आया है कितने का, एक लाख रुपए का, ठीक है ना, एक लाख रुपए का। बिल्कुल सही साक्षी का जवाब आ गया था, एक लाख रुपए का। सर कंट्रीब्यूशन हमारा निकल के आया है एक लाख रुपए का, ये तो in the terms of rupees है। अब पर यूनिट अगर कंट्रीब्यूशन आपसे पूछा जाए तो आपका जवाब होगा सीपीयू, यानी per unit contribution is equal to fifty का सेल्स माइनस में फोर्टी, यानी हमारा आएगा टेन रुपीज का। तो समझे आप, अमाउंट्स के टर्म्स में कंट्रीब्यूशन टोटल में निकाला जाता है, पर यूनिट में यानी एक यूनिट का क्या प्राइस है उसी के अकॉर्डिंगली निकाल लिया जाता है। यहां तक कोई दिक्कत बताइए, यहां तक कोई दिक्कत है? ठीक है सर। लेट अज्यूम कि हम इसको मैं इस साइड ले जाता हूं, ऑल्दो क्योंकि मुझे इसको और आगे एक्सटेंड करना है, ये ध्यान रखना। सीपीयू आपने ही निकाल तो लिया, मैं ब्रैकेट में फॉर्मूला लिख लेता हूं, per unit sales minus per unit variable cost, ठीक है ना, ये हो गया। चलिए इधर रहने देते हैं। ठीक है सर, लेट अज्यूम कि हमारा फिक्स कॉस्ट है, फिक्स कॉस्ट सपोज करो कि मेरा एक लाख पचास हजार है, तो मेरा ये कंट्रीब्यूशन, क्वेश्चन में ध्यान से देखोगे तो मेरा कंट्रीब्यूशन ये है हमारा पूरा क्वेश्चन। तो क्वेश्चन में ध्यान से देखोगे हमारा कंट्रीब्यूशन एक लाख है। अगर मैं आपसे प्रॉफिट बोलूं तो इसमें और भी माइनस करना होगा आपको फिक्स कॉस्ट, जिसको एफसी बोला था, डेढ़ लाख रुपए का फिक्स कॉस्ट है। अगर हमने डेढ़ लाख रुपए और माइनस किया तो मेरा प्रॉफिट की जगह पे क्या निकल के आ रहा है, लॉस। लॉस कितने का निकल के आ रहा है सर? लॉस निकल के आ रहा है हमारा पचास हजार रुपए का। बताइए मैं बिजनेस को चालू रखूं या बंद कर दूं? बिजनेस को चालू रखूं या बंद कर दूं? कमेंट में जवाब दीजिए, मैं बिजनेस को चालू रखूंगा या बंद कर दूंगा?
सर बंद कर दो। बिल्कुल सही सर, हमें लॉस हो रहा है तो हम बिजनेस को क्या करेंगे, बंद कर देंगे। बहुत सिंपल सी बात है। इसका मतलब मैं अपनी बात करता हूं और आप भी वही सोच रहे होंगे, कॉमन चीजें होती है। देखो स्टडी क्या है और स्पेशली कॉमर्स इतना प्यारा सब्जेक्ट है ना, और रियल लाइफ की सारी चीजें हैं। मैं बहुत टेंशन में आ जाऊंगा अगर मेरे बिजनेस में ये रहता है तो टेंशन होगी और आपको भी होगी डेफिनेटली। अब क्या सोचोगे कि कम से कम तो ये तो रहता कि हम बिजनेस को बंद नहीं करते, कम से कम इतना तो होता कि यार बिजनेस को बंद नहीं करते। यानी आप चाहते हो कि अगर आप बिजनेस कर रहे हो और आपको जीरो रुपीस होता, ना प्रॉफिट होता ना लॉस होता, लेट अज्यूम अगर मेरा ये फिक्स कॉस्ट डेढ़ लाख ना होके अगर एक लाख रुपए होता, डेढ़ लाख रुपए ना हो करके एक लाख रुपए होता, तो मेरा यहां पे लॉस नहीं आता, ना ही प्रॉफिट आता, जीरो होता। इस सिचुएशन में क्या अपने बिजनेस को कंटिन्यू करके और आगे देखना चाहेंगे क्या, क्या पता कल के दिन प्रॉफिट कमा ले? तो बिल्कुल सही है सर, देखना चाहेंगे। जैसे ही लॉस हो जाता है ना बिजनेस में, हम एग्जिट मार देते हैं बिजनेस से, क्योंकि भाई आगे लॉस बढ़ेगा और पॉसिबिलिटी है। लेकिन जब तक जीरो रहेगा ना एट पार, जिसे बोलते हैं ना एट पार जीरो, ना प्रॉफिट ना लॉस, ऐसे सिचुएशन के अंदर हमें क्या करना पड़ता है सर? ऐसे सिचुएशन में वेट करना पड़ता है कि हम आगे सरवाइव करेंगे। कंपटीशन इतना है मार्केट के अंदर, इसलिए तो सर जब हमारा प्रॉफिट क्या आ जाता है ना जीरो, तो दैट्स इसी को बोलते हैं हम ब्रेक इवन पॉइंट, वो पॉइंट, वो लेवल जहां पे हमारा प्रॉफिट हो जाए जीरो। तो मैं आप सभी से अगर जानना चाहूं कि आप ब्रेक इवन सेल्स बताइए सर, यहां पे हम ऐसा कितने यूनिट बेचें कि नो प्रॉफिट नो लॉस हो, उसी के लिए ये फॉर्मूला स्पेशली लिखवाया गया है कि अगर आप इस फॉर्मूले से सेल्स निकाल लेना तो आपको एग्जैक्टली आइडिया हो जाएगा कि कितना होगा, या फिर इस फॉर्मूले से यूनिट निकाल लीजिए तो एग्जैक्टली आइडिया होगा। चलिए प्रूफ करते हैं कि हमारा कितना सेल हो जाए जिससे कि हम बिजनेस के अंदर बने रहेंगे, यानी नो प्रॉफिट नो लॉस के सिचुएशन में। ठीक है सर, यानी हम अगेन हमें क्वेश्चन तो बारह हजार है और ये है फिक्स कॉस्ट है, और सीपीयू अगर आपसे पूछूं तो आपने बताया था दस। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे, यानी सर अगर मैं आपसे पूछता हूं break even point in the terms of unit, तो फॉर्मूला होता है इसका fix cost Fix cost divided by fix cost को डिवाइड करते हैं हम कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, ठीक है। तो सर हमारे क्वेश्चन में मुझे याद है, ऑल्दो फिर भी बता देता हूँ, फिक्स कॉस्ट देखिए डेढ़ लाख रुपए का, एक लाख नहीं मान रहे, और कंट्रीब्यूशन पर यूनिट दस हजार का है, तो ये आ जाएगा हमारा डेढ़ लाख और ये आ जाएगा हमारा नीचे दस रुपए, नीचे क्या आ जाएगा दस रुपए। तो इसका मतलब हमारा आ गया पंद्रह, यानी ये बताता है कि सर आप पंद्रह हजार यूनिट को बेचिए, आपको नो प्रॉफिट नो लॉस होगा, नो प्रॉफिट नो लॉस होगा। बिल्कुल सही बता रहा है ये। इसी को आप एक बार चेक करते हैं, चलिए इसी को हम चेक करते हैं। सर अगर ये फॉर्मूला हमें ये समझाता है कि इतने यूनिट बेचिए नो प्रॉफिट नो लॉस होगा, एक बार टैली करते हैं। हमारा सेल्स जो रहेगा वो रहेगा, क्वेश्चन कहना चाहता है पंद्रह हजार इंटू में पचास रुपए का था, तो यानी सेल्स रहेगा हमारा साढ़े सात लाख, है कि नहीं। और सर वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर देते हैं, वीसी, वीसी क्या होगा हमारा सर पंद्रह हजार। समझ में आना चाहिए भाई, कहीं मैं खुद ही समझ रहा हूं, मैं खुद ही कर रहा हूं, आप जवाब भी देते जाइए। ये छह लाख आएगा। इसके बाद क्या आएगा हमारा कंट्रीब्यूशन। सर कंट्रीब्यूशन कितना आएगा हमारा, डेढ़ लाख रुपए का आएगा। अभी सिर्फ बेसिक बेसिक बना रहे हैं, न्यू सब्जेक्ट है भाई, थोड़ा टाइम लगेगा। इसमें से क्या माइनस कर दें sir, fix cost, fix cost जिससे सबको डर लगता है भाई। मेरे, मैं नेताजी सुभाष पैलेस के नियर बाय रहता हूँ, तो यहाँ पे मॉल्स वगैरह हैं, तो आए दिन देखता हूँ दुकान खुलता है और बंद हो जाता है। कई बार तो हम फ्रेंड के साथ जाते हैं तो चैलेंज लगाते हैं, इसने दुकान खोला है बहुत बढ़िया है, सामान खाया महँगा लगा, देखिए छः महीने में बंद हो जाएगा, और वाकई छः महीने में बंद हो जाते हैं। कई बार हमने जानने की कोशिश करी कि जब बंद हो रहा है तो क्यों भाई साहब, पहले तो बहुत अच्छा था, अब बंद क्यों कर रहे हो? किराया इतना ज़्यादा है, क्या करें, रेंट ही मार देता है हमें तो। यानी फिक्स कॉस्ट बहुत ज़्यादा है उनका। फिक्स कॉस्ट मेरे वाले एग्जाम्पल के अंदर डेढ़ लाख रुपए था, तो हम डेढ़ लाख से ही करते हैं, तो डेढ़ लाख लिखा। तो इसका मतलब देखो हमारा प्रॉफिट क्या आ गया, प्रॉफिट क्या आ गया, जीरो। तो सर ब्रेक इवन पॉइंट क्या बताता है, वो लेवल है ब्रेक इवन पॉइंट, वो यूनिट या वो सेल्स है where no profit नो लॉस की सिचुएशन। जब ऐसी स्थिति बिजनेस के अंदर आ जाए ना तो यू शुड वेट, आप वेट करिए। आपके घर से तो कुछ नहीं जा रहा ना, जो लगाया रिकवर हो रहा है ना, तो वेट करिए, मेहनत करेंगे, एफर्ट करेंगे, बिजनेस आगे ग्रो करेगा। तो हर कोई बिजनेसमैन अपने बिजनेस का एक ब्रेक इवन पॉइंट निकाल लेता है, जिससे सोच लेता है कि कम से कम तो यार मैं अगर पंद्रह हजार यानी डेढ़ ये आया था ना पंद्रह हजार, कि पंद्रह हजार यूनिट अगर मैं बेच पाया ना तो पंद्रह हजार यूनिट जैसे ही मैं बेचूँगा तो मैं बिजनेस के अंदर सर्वाइवल कर सकता हूँ। सो दैट मैं अपना बिजनेस तभी बंद करना चाहूँगा जब मेरा पंद्रह हजार यूनिट से कम बिकेगा। जैसे ही आप पंद्रह हजार यूनिट से कम बेचना चालू करोगे तो आप किसमें चले जाओगे, लॉस में, तो एग्जिट हो जाओ। और पंद्रह हजार यूनिट से जब ज्यादा बेचने लगोगे तो आप किसमें पहुँच जाओगे, प्रॉफिट में पहुँच जाओगे। समझ में आया? तक सब कुछ क्लियर चल रहा है ना, ठीक ठाक यहाँ तक क्लियर चल रहा है ना? फटाफट देखते हैं। पीवीआर निकाला, कंट्रीब्यूशन सेल्स, कंट्रीब्यूशन पीवीआर, और ये हमने सीखा। यहाँ तक सब ठीक ठाक चल रहा है, किसी को कोई दिक्कत? फिर मैं आगे चलूंगा। यहाँ तक हर किसी को समझ में आ रहा है। चार्ट को रहने दो अभी, चार्ट मैं अलग से करा दूंगा क्योंकि उसके अंदर एग्जाम्पल ना प्रॉपर लेना पड़ेगा सारे वेरिएबल कॉस्ट वगैरह का। यस, यहाँ तक ठीक आ रहा है, नो डाउट। चलिए अब आपके मन में एक इच्छा होगा बिजनेस चलाओगे, सर क्या इच्छा होगा मेरे मन में? आपके मन में इच्छा होगा यार काश इस पे तो हम बने रहेंगे, हमारा प्रॉफिट हो बिजनेस के अंदर, यार कम से कम तो दस हजार प्रॉफिट हो ना घर चलाने के लिए, कम से कम आपके दस हजार तो प्रॉफिट हो ना घर चलाने के लिए। आपका एक, एक इच्छा जाग गई, उसे बोलेंगे, इच्छा को क्या बोलते हैं, डिजायर। तो अब आपको ऐसा सेल बताना है जिसमें आप बोल रहे हो कि कम से कम तो यार दस हजार का प्रॉफिट हो। यानी सिंपल सी बात है, आप दस हजार रुपए का प्रॉफिट जानना चाह रहे हो, यानी आप चाहते हो सर कम से कम तो कुछ ऐसा हो, यानी आपने कहा सर मैं चाहता हूँ कम से कम यार मेरी द्वारा कमाए तो जाए जिससे घर का खाना खर्चा चल सके दस हजार। यानी मेरे सिंपल से बात का जवाब देना कि आपको अगर पंद्रह हजार यूनिट बेचोगे तो आपका कोई फायदा है बिजनेस में? पंद्रह हजार यूनिट बेचोगे तो कोई फायदा है क्या? बताओ फटाफट बोलना यस या नो में। पंद्रह हजार यूनिट बेचती है तो कोई बेनिफिट है क्या बिजनेस में?
नो, नहीं है फायदा। सर अगर आप बेचते हो दस हजार यूनिट, मैं यहाँ दस हजार बेच रहा था तो बिजनेस में क्या हो रहा था? लॉस, आप एग्जिट होना चाह रहे थे। अब आप क्या चाहते हो कि हमें प्रॉफिट हो जाए दस हजार का। इसका मतलब आप चाहते हो इतना यूनिट बता दो सर सेल करें, इतने यूनिट सेल करें कि हम कम से कम तो दस हजार कमा पाए। तो ऑब्वियस सी बात है आपको पंद्रह हजार से ज्यादा यूनिट बेचने पड़ेंगे या कम बेचने पड़ेंगे, या पंद्रह हजार में काम चलेगा? बताइए। आप दस हजार प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो पंद्रह हजार से ज्यादा यूनिट बेचने पड़ेंगे या कम बेचने पड़ेंगे? फटाफट बताइएगा आप कमेंट में। सर मोर देन फिफ्टीन के, जवाब आ गया, बिल्कुल सही है, मोर देन फिफ्टीन के, बिल्कुल सही। अब मोर देन फिफ्टीन के आपसे पूछा जाए कितना, मोर देन फिफ्टीन के और आपसे पूछा जाता है सर कितना, इसका आंसर नहीं है फिर सर ज्यादा बेचेंगे लेकिन कितना नहीं। तो एग्जैक्ट आंसर के लिए हमें सीखना पड़ेगा कि how to calculate desire sale. थोड़ा शॉर्ट में लिख रहा हूं मैं, डिजायर सेल्स, ठीक है ना। डिजायर सेल्स का फॉर्मूला होता है हमारा, सर कितने फॉर्मूले होंगे? बस फॉर्मूला क्या कॉन्सेप्ट है ये, फॉर्मूले वॉर्मूले थोड़ी है। Fix cost plus profit divided by PVR, एक तो ये हो सकता है, ये आंसर आपका आएगा डायरेक्ट रुपीस में। आपको यूनिट जानना है तो डिजायर सेल, मैं डिजायर सेल को डीएस बोल दूंगा, ठीक है। Fix cost plus profit divided by CPU, divided by CPU. इससे आपका क्या निकल के आएगा सर? इससे यूनिट निकल के आएगी आपकी, इससे निकल के आएगी आपकी यूनिट। चलिए भाई साहब करते हैं बात, लगाते हैं फॉर्मूला, निकालते हैं, पहले हम यूनिट ही निकाल लेते हैं, ठीक है। मैं दोनों बाद में, दूसरे का तो आप अपने आप अप्लाई कर भी सकते हो, लेकिन पहले तो मैं ही सिखाऊंगा ना। Sir desire sale, desire sales is equal to fix cost कितने का है? डेढ़ लाख का। प्रॉफिट कितना चाहते हो सर? दस हजार मात्र। सीपीयू क्या है सर? दस रुपए का है। तो यहां पे आ गया हमारा यूनिट, देखा जाए सोलह हजार। यानी इससे ये पता चल गया कि अगर हम सोलह हजार यूनिट बेचते हैं, ये यूनिट आया क्योंकि सीपीयू रखा है ना, अगर हम सोलह हजार यूनिट बेचते हैं तो हम दस हजार कमा पाएंगे। प्रूफ भी करते हैं, कई बार एग्जामिनर बोलेगा कि इसे प्रूफ करें, इनकम स्टेटमेंट बनाएं, तो इनकम स्टेटमेंट बना रहे हैं।
चलिए सर सेल्स की हम बात करें तो सेल्स कितने होंगे सर? सोलह हजार इंटू में पचास यानी आठ लाख। इसमें से माइनस सबसे पहले करो वेरिएबल कॉस्ट सिक्सटीन के इंटू में फोर्टी, क्या होगा ये सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड। जब आप माइनस कर देंगे तो आ जाएगा कंट्रीब्यूशन। सर कंट्रीब्यूशन क्या आएगा? एक लाख साठ हजार। अब क्या माइनस करोगे सर? सबसे बेकार कॉस्ट, अच्छा भी होता है कई बार ये fix cost, fix cost. Sir fix cost कितने का था एग्जाम्पल में? डेढ़ लाख का। नाउ देखिए आपके सामने क्या रिजल्ट आया, रिजल्ट आ गया प्रॉफिट। कितने का प्रॉफिट आ गया? दस हजार का। प्रॉफिट कितने का आ गया? दस। यही तो चाह रहे थे कि हमारा प्रॉफिट कितना हो, दस हजार है। तो बेसिकली अभी हम सीख रहे हैं ना किसी चीज को, वैसे अंदाजा से बोला जाए तो अंदाजा से लगाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा ना आपके लिए। मैंने बोला चलो मैं बीस हजार का, मैं पंद्रह, पंद्रह हजार कमाना चाहता हूँ, आप बताओ यूनिट। तो सर ये सारे टूल्स हैं किसी चीज को बहुत क्विकली एनालिसिस, इसी के बेस पे तो डिसीजन लोगे आप, मैनेजमेंट इसी बेस पे तो मैनेज करोगे कि भाई देख ले इस बार पंद्रह हजार यूनिट बेचने हैं तेरे को, कम से कम पंद्रह हजार से यूनिट बेचा तो घाटा है, फिर बिजनेस बंद हो जाएगा। तो क्या है, डिसीजन है, पंद्रह हजार से कम बिका तो बिजनेस बंद करेंगे, दैट इज अ डिसीजन। ये चैप्टर जो है ना marginal costing, ये इसको तीन चैप्टर से कनेक्टेड किया गया है और तीनों चैप्टर बिल्कुल सेम है, इसी रिदम में चलेंगे और सब कुछ आता जाएगा हमें, ठीक है। एक आप हमने क्या सीखा, डिजायर सेल, एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी होता है। अभी तक बताइए कोई दिक्कत है आपको तो मुझे बताइए, अभी तक कोई दिक्कत है तो बताइए, नो डाउट। अभी तक सबको क्लियर समझ में आ रहा है ना क्या हो रहा है नहीं हो रहा। तो अभी तक हमने करा क्या है, आपने नोटिंग भी करना है, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। अभी तक हमने क्या करा बेसिकली सर, marginal costing के ब्रांचेस का देखा, मैनेजमेंट, इसके अंदर हमने सीखा दो फॉर्मूले बेसिकली। अगर मेरे से पूछा जाए ना तो हमने सर कितने फॉर्मूले सीख लिए हैं अभी तक और समझ भी लिए हैं, समझ समझ के कर रहे हैं। देखो एक तो हमने देखा, हमने क्या क्या देख लिया सर, एक तो देखा हमने पीवीआर क्या होता है और इसके कंपोनेंट्स क्या है। नंबर दो हमने देखा ब्रेक इवन पॉइंट कैसे निकाला जाएगा और इसके इम्प्लीमेशन क्या है, चार्ट अगली क्लास में करेंगे break even chart. Number three आपका मैंने इसके अंदर क्या देखा सर, सर इसके अंदर हमने देखा डिजायर सेल्स कैसे निकाला जाता है। तो ये तीन बातों के ही इर्द गिर्द चैप्टर घूमेगा पूरा का पूरा, इस तीन पॉइंट पे ही हमारा सारा चैप्टर चलने वाला है।
L T last last slide, okay last slide ही है ये। आप इसकी बात कर रहे हो विशाखा, आप इसकी बात कर रहे हो, लास्ट स्लाइड है ये, कोई डाउट है तो पूछिए। तो देखिए यूट्यूब पे भी जाएगी ये वीडियो, तो काफ़ी सारे बच्चे बोलते हैं सर यूट्यूब पे हमारा, देखिए आप जो भी डाउट होता है ना, जो बच्चे लाइव क्लास में है मैं साथ के साथ सॉर्ट आउट कर देता हूँ। यूट्यूब पे तो फिर ये एडिट वेडिट होके कट के बीच की चीज़ें हटा के सारी चीज़ों को क्या किया जाता है, ऐड किया जाता है। तो यूट्यूब पे भी डालेंगे। बुक मैंने बता दिया एम एन अरोड़ा। अभी हम सिर्फ इस तीन फॉर्मूले को अगली क्लास में इस तीन फॉर्मूले को क्वेश्चन में अप्लाई करना सीखेंगे। मैं नोट्स डाल दूंगा, पूरी बुक का मैं आपको नोट्स दे दूंगा पीडीएफ कंटेंट के अंदर, कल मिल जाएगा आपको नोट्स। क्लास का टाइमिंग रखूंगा टीटीएस शाम को सात बजे, ध्यान रखिएगा टीटीएस में इवनिंग सेवन ओ क्लॉक, एमडब्ल्यूएफओ और टीटीएस ही रहेगा, ठीक है। तो टीटीएस कोई दिक्कत नहीं है, रेगुलर क्लास हो जाएंगी अब आप, आप लोगों की। तो कंटेंट के अंदर अगली क्लास के अंदर इससे रिलेटेड सिर्फ क्वेश्चन करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, और साथ के साथ कुछ और फॉर्मूले हैं जिसको हम सीखते जाएंगे, ठीक है ना। और मुझे थोड़ा सा एक पॉइंट याद आ गया करते करते, मैंने यहाँ पे पीवीआर तो ये लिख दिया, वेरिएबल कॉस्ट लिख दिया, पीवीआर का एक और फॉर्मूला हो सकता है, आप इसी फॉर्मूले से बना सकते हो चाहो तो। आप इस फॉर्मूले से पीवीआर कैसे निकालोगे, क्या करोगे, हंड्रेड माइनस वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है ना, मैं लिख देता हूं, पीवीआर हो सकता है hundred minus VC percentage, same इसी को आगे पीछे करा है मैंने सर, और कुछ किया नहीं है, इसे क्या बोलेंगे हम, पीवीआर बोलेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं पे प्यारे बच्चों, दोस्तों जितने भी हैं शेयर करिए, बच्चों को बताइए। और ब्रांचेस के, ओके ब्रांचेस के स्लाइड पूछ रहे हैं, ये ये लीजिए, ये सारा मैं पीडीएफ दे दूंगा, मैं अभी के अभी अपलोड कर दूंगा पीडीएफ, ये आप नोट कर सकते हैं। तो क्लास फिक्स हो गया है, बहुत छोटा सा सिलेबस है हमारे लिए, लेकिन बहुत देख रहे हो कितना टेक्निकल है, सारी बातें टेक्निकल की जा रही है। तो हम आगे कंटिन्यू करेंगे और इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे और जल्दी जल्दी सिलेबस भी हम ख़त्म कर लेंगे। तो बस आज यहीं तक, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टेक केयर।